Pregnancy के नौ महीने में एक लेडी में कई तरह के चेंजेस और कॉम्प्लिकेशन सामने आती है, जिनमें एक placenta previa भी है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम placenta previa के बारे में जानेंगे, लेकिन placenta previa को जानने से पहले आइए जानते हैं कि placenta क्या होता है। दोस्तों, placenta एक ऐसा ऑर्गन है जो pregnancy के दौरान आपके यूटरस के लाइनिंग के अंदर बढ़ता है। यह umbilical cord यानी गर्भनाल से जुड़ा होता है और आपके यूटरस में पल रहे बच्चे को ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई करता है। Placenta वेस्ट प्रोडक्ट्स को भी आपके बच्चे से दूर करता है। दोस्तों, स्पर्म्स और एग के फर्टिलाइजेशन के बाद fertilized egg fallopian tube से होते हुए यूटरस में इंप्लांट होता है। इस प्रोसेस के दौरान नॉर्मल केस में एग खुद को यूटरस में सबसे ऊपर की ओर अटैच करता है, लेकिन कई बार fertilized egg गर्भाशय यानी यूटरस के निचले हिस्से से ही खुद को जोड़ लेता है। Simple word में कहे तो इस तरह के मामलों में umbilical cord या placenta जो बच्चे के विकास में अहम रोल निभाता है, ठीक यूटरस के मुंह पर स्थित हो जाता है, जो कई तरह से खतरनाक साबित हो सकता है। जैसे ही आपका uterus लेबर के दौरान open होता है या placenta को यूटरस से जोड़ने वाली ब्लड vessels के फटने का कारण बन सकता है। इससे भारी bleeding हो सकती है। इस सिचुएशन में लगभग सभी वुमेन्स के लिए c सेक्शन यानी seizures की आवश्यकता हो सकती है। दोस्तों, यदि pregnancy की शुरुआत में ही placenta previa है तो आमतौर पर इससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। हालांकि pregnancy के अंतिम भाग या 3rd Trimester में ये प्रॉब्लम सीवर bleeding और अदर कॉम्प्लिकेशंस का कारण बन सकती है। दोस्तों, मुख्य रूप से placenta previa तीन टाइप्स के होते हैं। Complete placenta previa. Complete placenta previa की स्थिति तब होती है जब placenta uterus से लेकर सर्विक्स तक के पूरे रास्ते को पूरी तरह से कवर कर लेता है। Partial placenta previa. Partial placenta previa की स्थिति में यूटरस के गेट यानी सर्विक्स का कुछ हिस्सा ही placenta द्वारा कवर किया जाता है। Marginal placenta previa. Marginal placenta previa वह सिचुएशन है जिसमें placenta सर्विक्स के पास सिचुएटेड होता है लेकिन सर्विक्स को कवर नहीं करता। दोस्तों, लो लेवल placenta या लो placenta शब्द का यूज placenta previa और marginal placenta previa दोनों सिचुएशन को बताने के लिए किया जाता है। दोस्तों, अल्ट्रासाउंड स्कैन के जरिए डॉक्टर को आपकी placenta की स्थिति का पता चलता है। यदि आप pregnancy की शुरुआत में अल्ट्रासाउंड स्कैन कराएं और इसमें placenta सर्विक्स के पास दिखाई दे तो भी चिंता ना करें। बेबी के बढ़ने के साथ आपका बढ़ता यूटरस शायद placenta को ऊपर की तरफ खींच लेगा और यह सर्विक्स से दूर हो जाएगी। इसे प्लेसेंटल माइग्रेशन कहा जाता है। ऐसा उन अधिकांश मामलों में हो जाता है जहां placenta pregnancy की शुरुआत में नीचे की तरफ स्थित होती है। लेकिन यदि pregnancy के बीसवें वीक या इसके बाद के वीक में किसी प्रेग्नेंट लेडी को bleeding हो रहा है तो placenta previa की चांसेस हो सकती है। दोस्तों, placenta previa की स्क्रीनिंग के लिए आमतौर पर अल्ट्रासाउंड टेक्निक का यूज किया जाता है। इससे placenta की मौजूदा सिचुएशन की एग्जैक्ट जानकारी मिल जाती है और डॉक्टर को इससे पता चल जाता है कि placenta uterus के सर्विक्स के रास्ते को कितना कवर कर रहा है। लेकिन कुछ केसेस में placenta uterus के पिछली तरफ भी होता है। ऐसे में जांच के लिए ट्रांसवेजिनल अल्ट्रासाउंड यानी टीवीएस का हेल्प लिया जाता है। इसमें वेजाइना के अंदर ट्रांसड्यूसर इंसर्ट्स करके पता लगाया जाता है कि placenta किस जगह है। दोस्तों, आइए अब ये जानते हैं कि placenta previa किस वुमेन में कॉमन है।
दोस्तों, placenta previa होने के पीछे का एग्जैक्ट cause क्या है यह अब तक ज्ञात नहीं है, लेकिन कुछ मामलों में यह कॉमन होता है, जैसे कि अगर पहली डिलीवरी सिजेरियन हुई हो, पहले अगर अबॉर्शन हुआ हो, यूटरस का एबनॉर्मल तरीके से ग्रोथ होना, पिछले pregnancy में भी यदि placenta previa की प्रॉब्लम रही हो, मदर को स्मोकिंग, अल्कोहल और टोबैको का सेवन करने की आदत हो, या फिर यूटरस रिलेटेड कोई इनबॉर्न प्रॉब्लम्स हो। दोस्तों, placenta previa का मेन इफेक्ट यह है कि आपकी डिलीवरी सिजेरियन ऑपरेशन से होगी, मगर और भी कुछ कॉम्प्लिकेशन है जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, जैसे कि अगर आपको placenta previa है तो pregnancy या डिलीवरी के दौरान अचानक बिना दर्द के bleeding होने का खतरा रहता है। इसके अलावा एक और रेयर कॉम्प्लिकेशन हो सकता है जिसमें placenta खुद को यूटेरस की दीवार में काफी गहराई तक इम्प्लांट कर लेती है और बेबी के जन्म के बाद बाहर निकलने के बजाय यह यूटेरस से ही जुड़ी रहती है। इस कंडीशन को placenta एक्रिटा कहते हैं। अगर आपका पहले सिजेरियन ऑपरेशन हो चुका है तो ऐसा होने की संभावना अधिक रहती है और आपके जितने ज्यादा सिजेरियन होते हैं यह खतरा उतना ही ज्यादा बढ़ जाता है। जनरली जैसे जैसे pregnancy आगे बढ़ती है placenta previa की प्रॉब्लम्स अपने आप ही दूर हो जाती है। ऐसा यूटरस का आकार बढ़ने के कारण हो सकता है। वहीं अगर सेकेंड ट्राइमेस्टर में लो लाइंग placenta का पता चल जाए तो 3rd trimester के मिड तक डॉक्टर लेडी की कंडीशन के अनुसार कुछ सजेशन दे सकते हैं। दोस्तों, फीटस और मदर का हेल्थ और यूटरस में फीटस का लोकेशन और पोजीशन इन सब फैक्टर पर डिपेंड करता है कि नॉर्मल डिलीवरी होगी या c सेक्शन डिलीवरी होगी। यदि pregnancy के बाद के स्टेप्स में placenta previa की स्थिति विकसित हो जाती है तो c सेक्शन डिलीवरी की संभावना बढ़ जाती है। दोस्तों, placenta previa में ब्लड के डेफिशिएंसी को रोकने के लिए सफिशिएंट अमाउंट में न्यूट्रिशियस फूड लेना चाहिए, स्पेशली आयरन से भरपूर डाइट जैसे कि रेड मीट, दाल और हरी पत्तेदार सब्जियां। यह आप में खून की कमी होने की संभावना को कम करता है। इसके अलावा आपको नियमित तौर पर आपके डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किए गए आयरन सप्लीमेंट को भी लेनी चाहिए। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में दी गई सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। दोस्तों, आपका एक सजेशन हमारे वीडियो को और बेहतर बना सकता है। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।